हमारी मेन क्यारेक्टर हॉलिडे के लिए बीच हाउस पर आई हुए थी तब उसके मदर का पास्ट का फ्रेंड आकर उनसे मिलता है वो एक बहुत ही मिस्ट्रियस आर्टिस्ट था जब इन दोनों में करीबिया बढ़ने लग गई तब सारे राज बाहर निकलते हैं अब आगे वीडियोज रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू करतीजे अब बीना किसी देरी के एकस्पलेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होते हमें एक फैमिली दिखाई जाती है अपने हॉलिडे पर अपने बीच हाउस बरे आये हुए थे फैमिली में मदर का अच्छी नहीं लगती पर फिर भी चीज वो करना जाती है वो लिट्रिचर में पढ़ाई कर रही थी तो उसका मानना था कभी भी स्कूल में वापस जाकर वो फिर से स्टडी कर सकती है उसे व्राइटर बनना है तो हमेशा व्राइट करने की वो कोशिश करती है पर आज कल लोग कुछ भी राइट कर नहीं पा रही ऐसे टेंशन में उसके राते बीच जाती है एक दिन एमा की मदर कैथरीन को उसके ओल्ड फ्रेंड का कॉल आया इसका नाम है पॉल बहुत सालों बाद एक दूसरे से बात कर रहे थे वो आसपासी था तो कैथरीन ने उसे विकेंड के लिए अपने घर पर बुला लिया पॉल के आने के बाद एमा उसे नोटिस करती है पॉल को यहां होलिडे के लिए आना बहुत अच्छा लगा था एमा के पैरेंस उसे इंडिडूस करवाते हैं और कहते कि अब वो जर्मनी जाने वाली है उसने स्कूल से ब्रेक लिया है इसन्ट शूट यह बहुत फेमस हो गया था इसके बाद इस सब उसकी फोटो मिलकर देख रहे थे एक बहुत ही नियूड और वाइलन फोटो शूट था हमेशा उसकी इसी टाइब की फोटो होती है पॉल को यहां आकर हॉलिडे बिता नहीं अच्छा लगा था क्यूंकि उस होगी जो तुमें फसा लेगी पॉल को रहने के लिए उसका बेड़ वेगरा एमा बना रही थी वाबर उसके सावान में उसकी फोटो उसने देखी उसे गल्बम मिलता है जो अब तक रिलीज नहीं हुआ था और यह बहुत ही अचीब था यह वो पुरा देख पाती उससे प बीच पर हैंग आउट कर रहे थे तो पॉल भी आया फिर हैंडरी और पॉल स्विमिंग करने के लिए जाते हैं हैंडरी उसे पुछता है तुम्हारा ब्रेक अप क्यों हुआ था पॉल ने कहा कि मैं मेरी गर्फेंट से बोर हो गया था कभी-कभी ऐसा हो जाता है तुमारे स पॉटोग्राफ्स इतनी अच्छी तरीके से सेल हो रही है तो तुम आगे किस टेप भी ले सकते हो जड़ा हायर प्राइस पर इन्हें सेल कर सकते हो पॉल को इन सब चीजों में जादा इंट्रेस नहीं था वो जिस तरीके से पहले काम करता था उसी तरीके से हमेशा करता र पॉल ने कहा मैं सोच रहा हो कि स्विमिंग के ले जाओ पर पानी बहुत ही थंड़ा होगा अपना माइंड चेंज कर लेता है और अंदर आ जाता है उसने कहा कि क्या तुम मेरे साथ ड्रिंक करोगी एमा तो पहले मना कर रही थी फिर बाद में हा कह देती है किसी को डिस्ट इन सब चीजों के बारे में उलिक नहीं पाती पॉल कहता है कि तुम्हारी लाइफ में कुछ ना कुछ तो एकसाइटिंग चीज होगी जो तुमने कभी की होगी एमा कहती कि एक बार लाइब असिस्टेंट के साथ मेरा थोड़ा थोड़ा अफेर हो गया था पर मैं डर गई इस वज़े से आगे कुछ भी बढ़ नहीं पाया यह सब बताते हुए एमा पॉल की इमेजिस देखने लग जाती है उसने पॉल से कहा कि बहुत ही अजीव है पॉल कहता है कि इसका थीम मर्डर था जब भी आप इस टाइब की फोटोस निकालते हो तो आपको इस कैरेक्टर में घुश जाना चाहिए जैसे आप एक्च्वाल में वह सब चीजे कर रहे हो एमा इस बात से डर जाती है जैसे पॉल नहीं एक्च्वाल में मर्डर किया होगा वो फिर अपने रूम में चली कि उससे रात में सबना आता है इसमें वो और पॉल इंटिमेट हो रहे थे वो अगली सुबा जब पॉल अपने रूम में नहीं था तो बहाँ खुश जाती है उसकी सब चीजे देख रही थी तो एक बड़ी सी नेट उसमें उसे मिली बहार आकर उसने नोटिस किया कि पॉल अपने गाड़ी के टिक्की में कुछ देख रहा था वो जब उसके बास आ तो पॉल ने डिकी बन कर ली यह बहुत ही सस्पिशिस था जब एमा वराइट करने की कोशिश कर रही थी तो पॉल उसके पास आ गया उसे एक आइडिया आए था पर वो कनफ्यूस थी कि किस डारेक्शन में उस आइडिया को लेकर जाना है पॉल कहता है कि जो चीज तुमे एकसाइड करें उसे तुम चूज कर लो और इसके बाद आगे का रासा तुमें मिल जाएगा एमा उसे बुछती है कि तुम जिस तरीके से फोटो शूट करते हो वाइलन्स के क्या चीज तुमें एकसाइड करती है पॉल ने कहा कि यही मेरी लाइफ है ये बाद एमा को और भी जादा वीड लगी तो वहाँ से चली जाती है बीच पर थोड़े टाइम बाद जब पॉल स्विमिंग करने के लिए गया तो उसका फोन पड़ा हुआ था एमा ने उठा लिया उसकी एकस गर्फरेंड का कॉल लगाने क्यों कुशिश करती है पर डारेक्ली वोइस मेल प पर वरी करने जैसा कुछ भी नहीं एक बार उसका बहुत ही फोटोशूट था जहापर उसने सब लोग को बहुत ही सेफ फिल कराया था सेट पर बहुत ही मज़े हुए थे एक्च्वल मैं मैंने खुद उस फोटोशूट में मॉडल किया था पॉल एक अच्छा परसन है अप बहुत अच्छा लगा इसकी लिंग को उसे सेंड कर देता है एमा का पॉइंट अफ यू अब बदल चुका था अगली दिन सुबह बहुत अलग अलग चीज़ों की इमेजिस ले रहा था तो उसने एमा को देखा तो उसकी फोटो ले लेता है एमा उसे पुछती है तुम इ फिर एमा की बहुत सारे फोटोज ली इस सारी चीज़े हैंडरी देख रहा था डिनर के वक्त भी एमा और पॉल बहुत सारे बाते कर रहे थे बात एक साथ वाइन पी रहे थे यह बात हैंडरी और कैथरीन को अच्छी नहीं लगती कैथरीन ने एमा को जल्दी रूम में ज मिलनी चाहिए तो मैं फोटोशूट कर लूँगा एमा कहती कि मैं भी मॉडलिंग कर सकती हूं पर मेरे चार्ज इस बहुत साथा होंगे पॉल ने कहा कि तुम्हें हायर करने के लिए लोग कुछ भी पे कर सकते हैं एमा ने यहाँ इसी रूम में अपने फादर का वेट बना दिया एमा हमेशा वाइन भी दी थी पर आज उसने स्ट्रॉंग ड्रिंक बनाए हुआ था यह दोनों फिर करीब आ गए और इंटिमेट होने लग गए थे अजानक से एमा को बहुत ज़्यादा नीन आने लगके वो पॉल को कहती है कि मुझे बाद में उठाना अगली सुबह और डारेक्ले अपने रूम में उठी कल क्या हुआ इसके बारे में उसे याद नहीं आ रहा पॉल को इसके बारे में वो पुछती है तो पॉल ने कहा कि तुम सो गई थी इसके बाद मैंने तुम्हें तुम्हारे रूम में छोड़ दिया जैसे कि हमने देखा आता कि कैथरीन और हैंडरी को पॉल का यहां रहना अच्छा नहीं लगता उसे यहां से जाने के लिए पूछ लेते हैं पॉल भी इस बात से एगरी करता है यह बात ज तबियत ज़रा खराब हो गए और उल्टी कर दिया पॉकेट में अपनी पील्स जब उसने चेक की तो उसकी नीन की गुलिया ज़रा कम थी उसे लग रहा था कि पॉल ने उसके ट्री में कुछ मिला दिया था उसे उस पर शक था ही अब फिर से इन्वेस्टिकेशन वो करने लग जाती है उसके रूम में जाकर उसकी गाड़ी की चावी उसने निकाल कर लाई पॉल की गाड़ी के ट्रंक में उसने रूब कुछ हैंग लवज और खतरनाक चीजे देखी यही चीज़ों उसने अपने मर्डर के फोटो शूट में यूज की थी पर इन सब चीजों के सा को हर्ट किया है चावी रखने के लिए जब वो पॉल की रूम में आई तो पॉल ने का तुम बहुत ही अजीब हो मैं तुमें फिगर आउट नहीं कर पाया हूँ पर तुमने मेरे बारे में बहुत सारी चीज़े जान ली है इसके बाद वो यहां से चला गया मदर एमा के प तो रात में उसे अचानक से कुछ आवास सुनाई देती है वो बाहर आई तो पॉल वाया था उसके करीब आने लग गया तो एमा उसे दूर भागने लगती है उसने कहा कि तुमने मेरे ट्रिंग में कुछ मिला हुआ था पॉल गयता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके पास कर उसे जबरदस्ती करने लग गया एमा ने पहले ही जब उसे खत्रा महसुस हुआ तो उन्हें पास नाइफ रक ली थी जोर से वो बॉल को मार देती है इससे वो इंजोरो कर ब्लीड होने लग गया एमा अब कंफर्म हो गई थी कि उस फोटो शूट के बाद पॉल ने अप में डाल दिया उसी तरीके से एमा भी पॉल को नेट में डाल कर सी में फेक देती है जो उसने अपनी गर्फरेंट के साथ किया वही अंजाम उसे भूगतना पड़ा एमा के घर पर आते वक्त पॉल ने अपनी गाड़ी भी नहीं लाई थी जिसे सब को लग सके को यहाँ पर थी उसके पैरेंट्स को भी बात बहुत अच्छी लगी इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहतो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीज